इस वीडियो में बात करने वाले हैं SI derived units यानी कि व्युत्पन्न एसआई मात्रक। इसके पहले मैंने सेवन बेसिक जो एसआई मात्रक है उसका मैं वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने नहीं देखा तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे फिजिकल क्वांटिटी लिखी गई है, फिर उसके बाद उसकी यूनिट, जहाँ पे नेम लिखा उसका मतलब होता है उसकी यूनिट, यानी उसको किस किसमें मेजरमेंट करते हैं। जैसे कि मान लीजिए मास, तो मास को मेजरमेंट करते हैं किलोग्राम में, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम किलोग्राम। वैसे ही और उसका फिर सिंबल, जैसे किलोग्राम का क्या होता है केजी, तो वैसे भी यहाँ पे से कैटल है तो कैटल का होता है के ए टी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखा कैटलिस्टिक एक्टिविटी, इसका जो यूनिट होता है वो होता है के ए टी एल, कैटल होता है, और इसका जो सिंबल होता है के ए टी लिखा जाता है शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है। इलेक्ट्रिक कैपेसिटेंस, उसको जो मेजरमेंट किया जाता है वो फैराडे में मेजरमेंट किया जाता है, उसका लिखते हैं कैपिटल एफ। इलेक्ट्रिक चार्ज को कूलाम में मेजरमेंट किया जाता है, उसका सिंबल होता है कैपिटल सी होता है। इलेक्ट्रिक कंडक्ट कंडक्टेंस उसको सीमेंस में मेजरमेंट करते हैं और उसको जो यानी उसका यूनिट होता है सीमेंस होता है, उसको कैपिटल एस से लिखते हैं क्या, ठीक है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस, इसको जो volt होता है उसका यूनिट, उसको कैपिटल वी से लिखते हैं। फिर इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस, उसको ओम, उसका यूनिट होता है उसको ओम का जो सिंबल होता है ऐसे लगता है उल्टा यू बना, बना हुआ, ठीक है, वैसा इसका सिंबल होता है। फिर electric work and heat, electric sorry energy, work और हीट, इन तीनों का जो यूनिट होता है वो जूल होता है। तीनों को जूल में मेजरमेंट करते हैं, ध्यान रखना एनर्जी हो कोई भी, और चाहे वर्क हो और चाहे फिर हीट हो, उसको हम जूल में मेजरमेंट करते हैं। नेक्स्ट हम लोग बात करें फोर्स, फोर्स को हम न्यूटन में मेजरमेंट करते हैं, कैपिटल एन लिखते हैं। फ्रीक्वेंसी को हर्ट्ज में मेजरमेंट करते हैं, वो क्या होता है एच जेड होता है, उसका क्या होता है एच जेड होता है शॉर्ट फॉर्म। इल्यूमिनेंस का होता है लक्स और इसको शॉर्ट फॉर्म में एल एक्स लिखते हैं। इंडक्टेंस का होता है हेनरी और उसको कैपिटल एच लिखते हैं। यहाँ पे जो सेकेंड रो कॉलम आपको दिख रहा है वो यूनिट्स का है, या और फर्स्ट जो कॉलम है वो फिजिकल क्वांटिटी का है, और जो थर्ड कॉलम है वो यूनिट का जो सिंबल होता है वो लिखा गया है। फिर है ल्यूमिनस फ्लक्स, उसको हम ल्यूमेन से और उसका शॉर्ट फॉर्म कहें या फिर सिंबल कहें वो होता है एल एम। मैग्नेटिक फ्लक्स को वेबर में मेजरमेंट करते हैं, उसको W B capital W small B से हम लोग लिखते हैं। मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी को टेस्ला में मेजरमेंट करते हैं, यूनिट उसका होता है, और जो इसका सिंबल होता है वो कैपिटल टी होता है। प्लेन एंगल रेडियन होता है इसका मात्रक यानी यूनिट, और उसको आर ए डी से उसका शॉर्ट फॉर्म हम लोग लिखते हैं। नेक्स्ट हम लोग बात करें पावर और रेडियन फ्लक्स, दोनों का जो यूनिट होता है वो होता है वाट, उसको कैपिटल डब्ल्यू से हम लोग लिखते हैं। फिर प्रेशर या फिर स्ट्रेस, दोनों को पास्कल में मेजरमेंट करते हैं, उसका यूनिट होता है वो क्या होता है पास्कल, एंड उसको पी ए से लिखते हैं। फिर रेडिएशन एब्जॉर्ब डोज, उसको ग्रे से, उसका ग्रे यूनिट होता है उसको जी वाई से हम लोग डिनोट करते हैं, यानी सिंबल उसका होता है। रेडिएशन डोज इक्विवेलेंट, उसको साइवर्ट से उसका यूनिट होता है और साइवर्ट को एस वी से लिखते हैं, ठीक है। और जो सीमेन होता है उसको कैपिटल एस से और साइवर्ट को एस वी से लिखते हैं, ठीक है। रेडियो एक्टिविटी एक्टिव एक्टिविटी, इसको बैकोरल से लिखते हैं। बैकोरल का जो यूनिट होता है वो बी क्यू होता है। उसे बहुत इंपॉर्टेंट होता है, अगर हमें सारी शॉर्ट फॉर्म यानी कि जो उनके सिंबल पता हो तो हम उनको अच्छे तरीके से बता सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर शॉर्ट फॉर्म ही लिखते हैं, क्योंकि पूरा पूरा नाम अब बेकोरल कहीं लिखा नहीं मिलेगा आपको, उसका शॉर्ट फॉर्म से बी क्यू लिखे मिलेगा, एस वी यानी साइवर्ट होता है, केवल एस तो या सेमेन होता है। तो ऐसे आपको शॉर्ट फॉर्म उसके बहुत ज़्यादा जोर देने की बात है, ठीक है। ये ना सोचो कि ये बेकार की चीज़ ऐसा कुछ भी नहीं है। फिर सॉलिड एंगल को एस्टीरियन में यूनिट होता है उसका, उसको एस आर से लिखते हैं। टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस और यहाँ पे डिग्री सेल्सियस का यहाँ पे सिंबल बना हुआ। ये थे आपके derived SI units. आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इससे रिलेटेड चाहे मैथ्स हो, physics हो, केमिस्ट्री हो, इन तीनों टॉपिक्स पे हम वीडियो बनाते रहते हैं। तो इस तरीके की मैथ्स और साइंस की वीडियो आपको इस चैनल पे मिलती रहेंगी।